तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप एक बहुत बड़े शेफ बनने जा रहे हैं और बहुत सी बातों के नुकसान होने से अपने आप को बचाने वाले हैं जो रोज़मर्रा हमारे किचन में काम आते हैं। तो आज मैं डिस्कस करूँगा आपसे कुछ ऐसे kitchen tips जो आपके पूरे जीवन भर आपके किचन में काम आने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम टमाटर के बारे में जिक्र करते हैं। आपने देखा होगा कि जो कैटर की सब्जी बनाई हुई है और जो रेस्टोरेंट की सब्जी बनाई हुई है, उस सब्जी और हमारे घर की सब्जी में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। वो इसीलिए कि हमें ये ही नहीं पता कि ये टमाटर कौन सा है और ये टमाटर कौन सा है। आप कहेंगे अरे टमाटर तो एक जैसा ही होता है, उसमें ये कौन सा और वो कौन से वाली कौन सी बात है। नहीं, ये देखिए, ये जो टमाटर लंबा वाला टमाटर होता है, ये देखिए, ये होता है हमारे सलाद के लिए। अगर हमने इसकी करी बना दी तो समझो हमारी सब्जी कभी टेस्टी बन ही नहीं सकेगी। और ये जो दूसरा वाला गोल वाला है जिसे हम देसी टमाटर बोलते हैं, इसको अगर हमने सलाद में काटना चाहा, पहले तो ये सलाद की तरह कट ही नहीं पाएगा और फिर जो टेस्टी भी नहीं लगेगा क्योंकि ये खट्टा होता है थोड़ा सा, और जो सलाद वाला होता है वो इतना खट्टा नहीं होता, वो खाने में खटमिठा होता है। आइए मैं इसको काट के भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो आपका सलाद वाला जो टमाटर है, ये देखिए, ये बड़ी आसानी से कटेगा। इसको कितना भी बारीक आप काट लीजिए, ये बहुत अच्छी तरीके से कटेगा क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा पल्प जो है वो कम होता है, थोड़ी सी जो गूदा है कम होता है पानी। और ये दूसरा टमाटर है, पहली बात ये अच्छी तरह कट ही नहीं पाएगा। आइए काट के देखते हैं। ये देखिए, ये प्रेस हो ही जा रहा है, <laughs> ये गोल कट ही नहीं सकता जो गोल वाला टमाटर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये देखिए, इसके अंदर पल्प बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर ये बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनाने में काम आएगा, ये सलाद में काम नहीं आ सकता। तो अगर हम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे तो हमारी सब्जी जो है बहुत ही टेस्टी और हमारा सलाद भी बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। अभी मैं आपको इसको बनाकर भी दिखाऊंगा कि क्या फ़र्क आता है दोनों में। दूसरा टिप भी दोस्तों टमाटर के बारे में ही है। कई बार मार्केट में हमें लाल टमाटर नहीं मिल, मिल पाते, थोड़े से हमें हरे टमाटर, जहाँ तो बिल्कुल ही हरे, जहाँ हरे पीले टमाटर मिल जाते हैं जो हमारी करी अच्छी नहीं बनाने देते। तो इसके लिए एक फॉर्मूला है, बस कुछ नहीं करना, हर घर में आटा तो होता ही है। बस अगर आपने रात को सब्जी बनानी है तो सुबह जल्दी अपने ये हरे टमाटर जो हैं आटे के अंदर घुसा कर रख दीजिए और बंद कर दीजिए इसका ढक्कन। और शाम को जब आप इसे खोलेंगे तो आपको अपने टमाटर बिल्कुल लाल हुए, पके हुए टमाटर मिल जाएंगे, क्योंकि आटा जो होता है वो अपनी गर्माइश से इनको पका देता है। तो है ना दोस्तों, कितना बढ़िया फार्मूला। अगला किचन टिप दोस्तों हमारा लहसुन के बारे में है, यानी कि गार्लिक। दोस्तों यहाँ गार्लिक जो है वो किसी भी सब्जी को चार चांद लगा सकता है, वहाँ जे चार चांद उतार भी सकता है। <laughs> अगर थोड़ी सी हमने गलती कर दी लहसुन के इस्तेमाल में तो दोस्तों उस सब्जी को मैंने तो बहुत बार फेंका जब तक मुझे ये नहीं पता था। आप भी इसको फेंकने के अलावा आपके पास कोई चारा नहीं रहता और इसका टेस्ट बड़े से बड़ा शेफ भी जो है वो सुधार नहीं सकता। हमें क्या गलती नहीं करनी दोस्तों, जब तक लहसुन जो है घी में अच्छी तरह ब्राउन ना हो जाए, पक ना जाए, हमने उसको पानी का टच कभी नहीं देना। अगर उससे पानी का टच हो गया बिना पके हुए लहसुन को, तो उसकी स्मेल जो है इतनी सब्जी में फैलती है कि उसे जो सबसे ज़्यादा लहसुन पसंद करने वाला मैं आदमी हूँ, मैं भी नहीं खा पाता हूँ। तो हमने क्या करना है, हमने लहसुन को कभी भी टमाटर के साथ ग्राइंड नहीं करना। अगर टमाटर के साथ हमने लहसुन को ग्राइंड कर दिया तो समझ लो सब्जी का सत्यानाश, कोई भी उसको ना खाएगा और कोई भी उसका टेस्ट ठीक नहीं कर पाएगा। हमने क्या करना है, उसको या तो पहले बारीक काट लीजिए, नहीं तो उसको कूट लीजिए। और कूटने के बाद जब हम सब्जी बनाएं तो सबसे पहले जब हम घी डालें तो उसमें सबसे पहले लहसुन अदरक को ही भूनें, या अकेला अकेला लहसुन भी है तो उसको ही भूनें। फिर जब वह भून जाए तब हम उसमें प्याज डालें। और उससे पहले अगर हमने थोड़ा सा भी पानी का टच दे दिया तो सब्जी का सत्यानाश हो सकता है। अब ये देखिए, अब ये हमारे थोड़े से ब्राउन हो गए हैं, थोड़े हल्के ब्राउन हमारे लहसुन हो गया है। अब हम इसमें अपना प्याज डाल सकते हैं। अब प्याज को थोड़ा सा अच्छी तरह भून कर अब हम पानी भी डाल सकते हैं, अब कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब एक टिप और जल्दी से नोट कर लीजिए कि जो जो प्याज है इसको जल्दी भूनने के लिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं ताकि इसका मॉइस्चर जो है वो जल्दी सूख जाए, ताकि हम इसमें अपनी जो भी हमने सब्जी बनानी है वो इसमें डाल सके। तो दोस्तों अभी मुझे एक और चीज़ ध्यान आ गई, वो भी मैं आपको जल्दी से बता दूं कि जब ये हमारे प्याज अच्छी तरह भून जाएं तब बिल्कुल एग्जैक्ट समय होता है हल्दी और हमारी लाल मिर्च पाउडर डालने का। ये देखिए, यही एग्जैक्ट समय है जो कम हल्दी अपना पूरा रंग दे सकती है और कम जो लाल मिर्च है अपना रंग दे सकती है। अगर इसे हमने टमाटर या सब्जी डालने के बाद डाला तो ये कम से कम तीन गुना ज़्यादा डलेगी, तब भी ऐसा रंग नहीं आएगा। कुछ ही सेकंड्स में अपना पूरा रंग दिखाएगी। इसके बाद कुछ भी टमाटर या कुछ सब्जी डालने के बाद अगर हम इसे डालेंगे तो कम से कम तीन गुना हल्दी और तीन गुना मिर्च जो है वो ऐसा रंग दे पाएगी। तो जल्दी से मैं आपको वो भी बताता हूँ कि जो हमारा टमाटर वाली टिप थी, दोनों टाइप के टमाटर, वो भी आपको दिखाता हूँ कि वो कैसे कैसे कौन सा टमाटर गलता है और कौन सा टमाटर नहीं गलता। आइए इसमें टमाटर डाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है <laughs> सलाद वाला, ये गल ही नहीं रहा। ये देखिए, ये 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 साबुत ही है क्योंकि सख्त है। और ये हमारे जो गोल वाले थे, देसी वाले, इनकी ग्रेवी कितनी अच्छी तरह बन रही है। ये देखो कितने अच्छी तरह गल गए और वो वाले नहीं गल पा रहे। तो मैंने आपको एक्सपेरिमेंट करके भी दिखा दिया है दोनों टमाटर में कितना फ़र्क है। एक टिप और आपको छोटा सा देता हूँ दोस्तों, जैसे लहसुन अदरक का पेस्ट हम पहले अगर पीस के रख लेते हैं घर पे तो ये दूसरे दिन ही स्मेल देना शुरू कर देता है अजीब ढंग की, जो सब्जी में टेस्ट अच्छा नहीं आता। तो इसको प्रिजर्व करने के लिए हम इसमें क्वांटिटी के हिसाब से जितना लहसुन अदरक का पेस्ट हो उतना ही इसमें रिफाइंड या सरसों का तेल डाल दें। एक हफ्ते तक फ्रिज में बिल्कुल ठीक रहेगा और आपको हर रोज़ वही टेस्ट देगा जो पहले दिन देता है। एक और बहुत कीमती टिप है कि हम बच्चों को अगर स्कूल में लंच में फल, एप्पल या केला काट कर देते हैं तो वो थोड़ा सा ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके रेड कलर उसके ऊपर आ जाता है, तो जो फिर बच्चों को खाने में अच्छा नहीं लगता। तो इसके लिए हम इतना कर सकते हैं कि उसमें सबसे पहले तो नमक मत डालिए और उन कटे हुए फलों के ऊपर हम नींबू निचोड़कर इसको अच्छी तरह हिला दें ताकि नींबू सारे फलों पर आ जाए और इसको हम रख दें तो ये जल्दी ही अपना रंग नहीं बदलेंगे, क्योंकि नींबू इसके जो ऑक्सीजन के साथ इसका जो रिएक्शन है उसको रोक देगा। और इसमें नमक और जहाँ चाट मसाला नहीं डालें वो वैसे साथ में दे दें। एक और बहुत कीमती टिप है, ये जो हमारी दालें हैं, जिन दिनों में मॉइस्चर वाला सीज़न होता है, धूप अच्छी नहीं लगती या ठंड में जब सूरज हर रोज़ नहीं निकल पाता, तो इसमें कीड़ा लग जाता है। तो उस कीड़े से इस दाल को बचाने के लिए हम इतना कर सकते हैं कि दाल में दो लाल साबुत मिर्च और दो तेज पत्ते छोटे-छोटे डाल दें, इस वाली में सभी दालों में डाल दें और इसको बंद करके रख दें, तो कोई भी कीड़ा इन दालों को छुएगा भी नहीं। है ना कितना कीमती टिप। अब आप कहेंगे कि चीनी में भी, भी तो चींटियाँ लग जाती हैं, उसके लिए तो हम इसमें मिर्च नहीं डाल सकते ना तेज पत्ता, तो उसके लिए भी है। उसके लिए हमारे पास है लौंग महाराज, ये रहे ये लौंग महाराज, और ये एक हमारी महारानी है काली इलायची। इसको चीनी में डाल दीजिए और निश्चिंत हो जाइए, चींटियाँ फटकेंगी भी नहीं पास में। इस मॉइस्चर वाले सीजन से मुझे याद आया कि जो बेसन है या सूजी है, इसमें भी तो कीड़ा लग जाता है। उसके लिए तो ना तो हम इसमें लौंग डाल सकते ना मिर्च डाल सकते, तब हम क्या करें? तो उसका भी बहुत आसान तरीका है दोस्तों। इसको पहले अच्छी तरह छान लें ताकि इसके लम्स ना रहें, और जब ये बिल्कुल अच्छी तरह छन जाए, ये देखिए इसमें लम्स बिल्कुल ख़त्म हो गए और इसमें अभी भी लम्स है, तो हम इसको थोड़ा सा तवे के ऊपर थोड़ा सा रोस्ट कर ले। ज़्यादा रोस्ट नहीं करना, सिर्फ इसका मॉइस्चर सुखाना है। बस मॉइस्चर सूख गया और इसको अब कीड़ा नहीं लगेगा।
अदरक लगभग हर घर में इस्तेमाल होता है और सभी लोग इसके फ़ायदे जानते हैं। जब हम इसको छीलते हैं तो अक्सर इसके छिलके फेंक देते हैं। इसके छिलके हम फेंके नहीं, इसको थोड़ी सी धूप लगा लें ताकि इसका मॉइस्चर दूर हो जाए, तब इसको अपनी चाय पत्ती के अंदर ही मिक्स कर दें। और जब भी इस चाय पत्ती से हम चाय बनाएंगे तो उसमें एक्स्ट्रा अदरक हमें डालने की ज़रूरत नहीं है और इन अदरक के छिलकों की वेस्टेज से भी हम बच सकते हैं। नेक्स्ट टिप दोस्तों, लहसुन के बिना शायद ही कोई सब्जी पूरी हो पाए और लहसुन के गुणों को सब लोग जानते हैं कि ये गुणों की खान है, ये सब्जी में ज़रूर डालना चाहिए। पर इसको छीलना बहुत टेढ़ी खीर है और ख़ासकर तब जब ये ताज़ा ताज़ा हो, यानी कि नया लहसुन आया हुआ हो। तो इसका सबसे अच्छा तरीका है कि जब लहसुन लाएं तो उसे अगर तेज़ धूप है तो एक दो दिन की धूप लगवा लें और अगर सर्दियां हैं तो ज़्यादा दिन की धूप लगवा लें। इससे क्या होगा कि इसका छिलका जो है इसकी कली को छोड़ देगा और उसके बाद ये बड़ी आसानी से छिल जाएगा। एक तरीका और है, जब भी इसे छीलना हो तो एक मिनट पहले इसे पानी में डाल दें, तब भी इसका छिलका जो है इसकी कली को छोड़ देता है और बहुत आसानी से ये छीला जा सकता है। इसके अलावा हम इसे 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में भी रख सकते हैं। उसके बाद भी ये छिलका बहुत आसानी से उतर जाता है। एक तरीका और है, अगर ये सब कुछ भी नहीं कर सकते तो इसको थोड़ी देर के लिए, एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको तवे पर भून ले। भूनने से भी इसका छिलका जो है कली को बिल्कुल आसानी से छोड़ देता है और बड़ी आसानी से हम ढेर सारा लहसुन भी छील सकते हैं। अगला टिप दोस्तों, प्याज के बिना भी शायद ही कोई सब्जी बन सकती हो, पर इसको छीलने पे जो रुलाता बहुत है, तो इसका बहुत आसान तरीका है कि या तो इसको दो टुकड़े करके थोड़ी देर पानी में डूबा रहने दीजिए, या इसको जब काटते हैं तो एक नींबू काट कर प्लेट में रख लीजिए तो आंसू नहीं आएंगे। अगला टिप दोस्तों, हरी मिर्च आजकल गर्मियों के मौसम में बहुत जल्दी ही मुरझा जाती है, तो इसका बहुत आसान सा तरीका है, इसको अच्छी तरह धोकर कपड़े से इसको सुखाकर और इसकी डंडियां तोड़कर इसे एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए, तो ये कम से कम एक हफ्ते तक मुरझाएंगी नहीं। और इससे भी अगर ज़्यादा दिन तक आपको ये चाहिए तो इसको टिश्यू पेपर के अंदर डालकर इस कंटेनर में रख दीजिए, तो ये कम से कम 20 या 25 दिन तक भी मुरझाएंगे नहीं। ऐसे ही पुदीना भी बहुत जल्दी मुरझा जाता है, उसे भी हम बिना धोए ही टिश्यू पेपर में रख दें और इसी एयर टाइट कंटेनर में रखकर फ्रिज में रख दें, तो तब भी ये 15-20 दिन तक नहीं मुरझाएगा। इसे जब हमने इस्तेमाल करना हुआ तब इसको हम धोएंगे। अगला टिप दोस्तों, kitchen में यूज होने वाली सीजर कैंची, इसकी धार अक्सर ख़राब हो जाती है और अब तो इसको धार लगाने वाले भी कम ही मिलते हैं। तो इसको धार लगाने का एक बहुत आसान सा तरीका है कि आप फॉइल पेपर लीजिए, उसको 3-4 बार फोल्ड करिए और उस फॉइल पेपर को 25-30 बार इस कैंची से काट लीजिए, तो अपने आप ही इस कैंची पर धार लग जाएगी और ये बिल्कुल फटाफट सब कुछ काटना शुरू कर देगी। इसी तरह kitchen में काम आने वाले चक्कू की धार भी अगर ख़राब हो जाए तो उसको भी हम कप जो कि हमारी चीनी मिट्टी का बना होता है उसकी पिछली साइड पर हम उसको 25 से 30 बार हम ऐसे रगड़ लें, तब भी उसकी धार बहुत पैनी यानी तीखी हो जाती है। नहीं तो स्टील का गिलास भी हो तो उस पे भी हम इसको रगड़ें तो चक्कू की धार बहुत तेज हो जाती है, पर ध्यान से ये हाथ भी काट सकती है।
हम घर में अक्सर कुछ भी सब्जी बनाते हैं तो हमने ऐसा कोई फिक्स पैटर्न तो लिख के रखा नहीं हुआ कि इसमें इतना नमक डालना है, इसमें इतनी मिर्च डालनी है। तो अक्सर क्या होता है कि कभी नमक तेज और कभी मिर्च तेज।
इसका मेन कारण ये है कि मिर्च भी अलग-अलग क्वालिटी की आती हैं, कोई तेज़ हो जाती है एक चम्मच में बहुत ज़्यादा तेज़, कोई एक चम्मच में नॉर्मल होती है, और नमक भी बहुत तरह के मार्केट में अवेलेबल है। तो कोई नमक तो जल्दी एक चम्मच में ही काफ़ी हो जाता है सब्जी में, और कभी हो सकता है कि दो चम्मच भी पर्याप्त ना हो सब्जी में। तो ये अक्सर घर में प्रॉब्लम रहती है कि कभी नमक तेज़ हो जाता है और कभी मिर्च तेज़ हो जाती है। तो इसका दोस्तों कम का तो इलाज है, ज़्यादा का इलाज सब लोगों को पता नहीं है। तो आज हम इसी बात का जिक्र करेंगे कि अगर सब्जी में नमक या मिर्च तेज़ हो जाए तो हम उसको नॉर्मल कैसे करें। आइए सीखते हैं। सबसे पहले तो अगर सब्जी में नमक तेज़ हो गया है तो उसका इलाज हम क्या करें। घर में बड़े बुजुर्ग जो हैं उनको अक्सर ये पता था और उन्हीं से मैंने सीखा कि अगर सब्जी में नमक तेज़ हो जाए तो हम क्या करें, जो हमारा आटा गुथा हुआ है जिसकी हम रोटियां बनाते हैं उसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लें। क्योंकि आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि आटे में नमक, तो इसका मतलब ये हुआ कि आटा जो है वो नमक को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसलिए हम आटे की छोटी-छोटी हम बॉल्स बना लेंगे। अब इसकी एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं बता पाऊंगा कि पता नहीं नमक कितना तेज़ है और कितना कम है। फिर भी आप नॉर्मल घर में सब्जी अगर तीन चार लोगों के लिए बनी हुई है तो उसके लिए पाँच से सात छोटी-छोटी बॉल्स बना लें और उसको डाल दें अपनी सब्जी में और पाँच मिनट तक उसको उबलने दें। बस, तो सारा नमक जो है वो एक्स्ट्रा नमक जो है वो एब्जॉर्ब कर लेंगे ये बॉल्स और हमारी सब्जी का नमक हो जाएगा बिल्कुल परफेक्ट। अगर कम ज़्यादा हो जाए तो एक्स्ट्रा तो आप डाल ही सकते हैं, उसमें तो कोई झंझट वाली बात ही नहीं है। अगर मिर्च तेज़ हो जाए तो उसका क्या इलाज करें, तो दोस्तों ये ज़्यादातर लोगों को नहीं पता। तो दोस्तों उसके लिए क्या करना है, सब्जी में अगर नॉर्मल थोड़ी सी मिर्च तेज़ है तो हम लेंगे दो चम्मच मैदा, हाँ ऑल पर्पस फ्लोर, दो चम्मच मैदा लेकर और दो ही चम्मच हम रिफाइंड घी या तेल लेंगे और उसको मैदे को उसके अंदर डालकर हम भून लेंगे। ये जब थोड़ा सा भून जाए, थोड़ा सा हल्का ब्राउन हो जाए तो अपनी सब्जी में ये हम डाल देंगे। ये देखिए, इससे दो फायदे होंगे, एक तो तुम्हारी तरी जो है वो थोड़ी सी गाढ़ी भी हो जाएगी और दूसरा मिर्च भी कम हो जाएगी। तो ये देखिए बच्चे भी अब बड़े आराम से खा रहे हैं, जो कल इतनी तेज़ मिर्च मिर्च हाय मम्मी मिर्च चला रहे थे वो अब बड़े आराम से खा सकते। तो अगर सूखी सब्जी में नमक मिर्च तेज़ हो जाए तब क्या करना है,
ये मैंने सब्जी बनाई है सूखी, आज हमने बनाई है मिक्स वेज, सूखी मिक्स वेज, और जानबूझ के ही मैंने इसमें नमक और मिर्च तेज रखा है। तो आइए देखते हैं कि इसका नमक और मिर्च कैसे हम ठीक करेंगे। तो दोस्तों, अगर तो कोई सब्जी सूखी ऐसी है जिसमें आलू का इस्तेमाल हुआ है तो देखिए ये सिर्फ आपके दो मिनट का काम है। हम कुछ आलू उबाल लें और आलू उबालने के बाद हम उनको दो चम्मच रिफाइंड डालकर और उसमें हम डालेंगे टमाटो प्यूरी। नॉर्मल भी आप प्यूरी की जगह टमाटर को ग्राइंडर में रगड़ कर वो भी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा सा ये ध्यान रख लीजिएगा, एग्जैक्ट नहीं बता पाऊंगा कि कितनी ये प्यूरी डालनी है, क्योंकि मुझे पता नहीं कि <laughs> नमक या मिर्च कितना तेज है। अगर तो अकेला नमक तेज है तो हम इसमें आलू डालकर, और जब हमारी ये तरी जो है प्यूरी घी छोड़ दे तो इसमें हम अपनी सब्जी जिसमें नमक तेज है डाल देंगे, तो इसका नमक नॉर्मल हो जाएगा। पर अगर इसमें मिर्च भी तेज है तो इसके लिए थोड़ा सा और काम करना पड़ेगा। इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी क्रीम। क्रीम डाल लीजिए, या घर पे हम दूध से मलाई निकाल के रखते हैं, मलाई डाल दीजिए। और इसको अच्छी तरह जब घी छोड़ दे हमारी तरी तो इसके अंदर अपनी हम मिक्स वेज डाल देते हैं। तो इससे एक तो सब्जी के स्वाद को भी चार चांद लग जाएंगे और हमारी समस्या का भी समाधान हो जाएगा। अब ये बन जाएगी लगभग बाजार की मिक्स वेज, क्योंकि बाजार की मिक्स वेज और घर की मिक्स वेज में यही फ़र्क होता है कि बाजार वाले क्रीम और प्यूरी का इस्तेमाल करते हैं और नॉर्मली घर पे हम ये वाला इस्तेमाल नहीं करते। तो ये तो हो गया हमारा एक तरीका। अब दूसरा तरीका देखते हैं। दूसरे तरीके के लिए फिर वैसे ही हम दो चम्मच अपना रिफाइंड डालेंगे और उसी तरह डालेंगे हम अपनी टोमाटो प्यूरी। और मान लीजिए आपके घर पे मलाई भी ना हो, क्रीम भी ना हो, तब क्या करेंगे? तो उसका तरीका ये है कि तब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा दही। दही भी जो है वो भी नमक को और मिर्च को कम करने में हेल्प करेगा। तो उसके बाद भी वैसे ही हम अपनी सब्जी इसमें मिक्स कर देते हैं। तो ये हमारा दूसरा तरीका रहा कि अगर हमारे घर पे क्रीम या मलाई नहीं है तब भी इसमें से नमक और मिर्च हमारा नॉर्मल हो गया। अब रहा तीसरा तरीका। मान लीजिए हमारे पास क्रीम भी नहीं है, प्यूरी भी नहीं है और दही भी नहीं है, तब क्या करें? तो तब सिर्फ 10 सेकंड का काम है। नींबू तो होगा घर में, बस नींबू डालिए अपनी सब्जी में, और नींबू भी जो है वो भी और मिर्च को कम करने में सहायक रहेगा।
नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि बाजार जैसा गाढ़ा दही हमारे घर पे क्यों नहीं जम पाता। जहाँ अगर हमें जल्दी दही जमाना हो तो उसका क्या तरीका है कि हम जल्दी से जल्दी दही डेढ़ दो घंटे में ही जमा लें। बाई चांस कभी मेहमान आ जाएं तो हमें इमरजेंसी भी दही जमाना पड़ता है। नॉर्मली दही जो है वो छः से आठ घंटे का समय लेता है जमने में। डिपेंड करता है कि टेम्परेचर कैसा है हमारे शहर का। तो अगर हमने जल्दी दही जमाना है तो कैसे हम उसे जमा सकते हैं, और डेयरी जैसा दही, गाढ़ा दही जैसा हम बाज़ार से ख़रीद कर लाते हैं वैसा दही जमाना है तो कैसे हम जमाएंगे, आज की कड़ी में हम यही सीखेंगे। पहली बात तो दोस्तों, बाज़ार का जो दही होता है वो हमारे दूध से नॉर्मली डबल रेट पे हमें मिलता है, बहुत महंगा, डबल रेट पर। और अगर वैसा ही दही हमारे घर पर जम जाए तो फिर कहना ही क्या। चलिए आज इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे फुल क्रीम दूध। ये मैंने आधा किलो, ये देखिए फुल क्रीम दूध लिया है। टोन्ड मिल्क हम इसलिए यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि टोन्ड मिल्क में फैट कम होती है, इसलिए वो इतना गाढ़ा दही नहीं जम पाता और थोड़ा खट्टा जमता है, इसीलिए हम लेंगे फुल क्रीम दूध। वैसे तो हम पहले से रखा हुआ और उबला हुआ दूध भी ले सकते हैं, पर अच्छी तरह जमाने के लिए हमें रखे हुए उबले हुए दूध को इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम दूध को साथ के साथ पहले उबालेंगे। तो ये हमने अपना दूध रख दिया उबलने के लिए। तो दोस्तों, हमने अब कोशिश ये करनी है कि जब तक दूध उबले तब तक इसे हमें हिलाते रहना है, क्योंकि अगर हम इसे हिलाएंगे नहीं तो इसके ऊपर मलाई जमनी शुरू हो जाती है, इसीलिए हमारा दूध बाज़ार जैसा, डेयरी जैसा नहीं जम पाता। तो हमने इसको लगातार चलाना है ताकि इसके ऊपर मलाई ना जम पाए। तो ये थोड़ा सा उबल गया है दूध, फिर भी हमने इसे पाँच मिनट तक और इसे उबालेंगे ताकि हमारा दूध जो है और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। डेयरी पे आपने देखा ही होगा कि हलवाई जो है लगातार दूध चलाते रहते हैं, उसका कारण यही है कि वो थोड़ा सा दूध को और गाढ़ा कर लेते हैं। तो हमने दूध को और गाढ़ा कर लेना है और उसके बाद हमने इसे पंखे के नीचे रख देना है ठंडा होने के लिए। ठंडा होते समय भी हम कोशिश करेंगे कि इसको हिलाते रहें ताकि इसके ऊपर मलाई ना आ जाए। मलाई आ गई तो समझिए ये डेयरी जैसा दही नहीं जम पाएगा। तो इसको हम लगातार हिलाते रहेंगे। उधर हम एक और दूसरी तैयारी करेंगे, वो बाद में बताऊंगा कि वो किस लिए। हम एक कुकर में पानी, लगभग आधा लीटर ही पानी उसमें डालेंगे और उसे गर्म होने के लिए रख देंगे। ये हमने पानी रख दिया है, तो इसको अब हम ढक देते हैं ताकि ये उबलने लग जाए। तो ये हमारा पानी जो है उबलना शुरू हो गया है तो हम अपनी गैस बंद कर देते हैं और इसको ढककर रख देते हैं। चलिए उधर देखते हैं। दही जमाने के लिए दूध का टेम्परेचर इतना होना चाहिए कि नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ा सा ज़्यादा। अगर ज़्यादा गर्म रहा तब भी दही नहीं जम पाएगा सही ढंग से। तो हम इसमें उंगली डालकर देख लेते हैं। हाँ, ये बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ा सा गर्म है। अब ये हमारा ठीक है दही जमने के लिए। अब हमें इसके लिए चाहिए जामुन, पंजाबी में इसे जाग भी कहते हैं। तो दोस्तों जैसी जाग होगी, जैसा जामुन होगा, दही लगभग वैसा ही जमेगा, क्योंकि ये उसी की तो आगे जनरेशन होगी ना जो हम अपना दही जमा रहे हैं। नॉर्मली हम क्या करते हैं कि इस दही को सीधा डायरेक्ट ही दूध में डाल देते हैं और इसे जमने के लिए रख देते हैं। हम ऐसा हरगिज़ नहीं करेंगे। हम अच्छा दही जमाने के लिए पहले इस थोड़ा सा दूध हम एक कटोरी में डाल लेंगे और उसमें जामुन को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, ताकि जो दही की फुटियाँ हैं वो बिल्कुल दूध में मिक्स हो जाएं, मैश हो जाएं, ताकि जब वो हम जामुन पूरे दूध में डालें तो वो सारा का सारा दूध उसमें मिक्स हो जाए। तो ये हमने अच्छे अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब ये दूध के साथ बिल्कुल दही मिल गया है। अब हम अपना बाकी वाला दूध भी इसमें डाल देते हैं। ये लीजिए। तो अब हमारा दही जमने के लिए तैयार है। नॉर्मली अगर हम इसको ऐसे भी रख देंगे तब भी ये सात आठ घंटे के अंदर बहुत बढ़िया दही जम जाएगा डेयरी की तरह। थोड़ा सा अगर हमने इसको जल्दी जमाना है तो हम एक काम कर सकते हैं। पहले तो हम लोग घर पे ऐसे करते थे कि अगर हमारे घर में फ्रिज का ट्रांसफार्मर है, स्टेबलाइज़र, तो इसको उसके ऊपर रख देते थे, तो क्या ये वाला टेम्परेचर जो है इसका मेंटेन रहता था, तो ये दही भी बहुत जल्दी आधे समय में जम जाता था। या दूसरा क्या करते थे, हम इसको आटे के अंदर रख देते थे, क्योंकि आटा भी थोड़ा गर्म होता है और इसके टेम्परेचर को मेंटेन रखता है, तो आटे में रखने से भी ये दही अच्छी तरह जम जाता है। पर आज हमने विशेष ये सीखना है कि इस दही को हम डेढ़ से दो घंटे के अंदर अंदर ही कैसे जमा लें। तो उसके लिए ये हमारा पानी गर्म है और इस पानी में हम अपना ये कंटेनर जिसमें हमने अपना दही जमाने के लिए रखा है, इस कंटेनर को इसके अंदर डाल देंगे। तो उसके बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे और उसके बाद ये याद रखिएगा कि इसकी सीटी जो है कुकर के ढक्कन की, ये नहीं उतारनी। अगर ये उतार दी तो टेम्परेचर मेंटेन नहीं रह पाएगा और दही जमने में देरी लगाएगा। तो इसको हम एज इट इज़ रख देते हैं ताकि इसका टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो दोस्तों ये देखिए, अभी हमारी घड़ी में साढ़े आठ बजे के आसपास टाइम हुआ है।
तो हम इसको लगभग 10 बजे, सवा दस बजे के आसपास इसको खोल कर देखेंगे कि ये हमारा दही कैसा जमा है। तो लीजिए दोस्तों, ये हमारा टाइम हो गया सवा दस। चलिए अब हम अपना दही खोल के देखते हैं कि हमारा दही कैसा जमा है। और कोशिश करना कि इस ये दही जो है पहले हिलना नहीं चाहिए, नहीं तो और टाइम लगाता है और अच्छा नहीं जमता। ये देखिए हम इसको खोलते हैं, ये बाहर आ गया और अब हमने अपना खोला कंटेनर। वाह, देखिए दोस्तों कैसा डेयरी जैसा दही जमा है, बिल्कुल गाढ़ा दही। मैं आपको चम्मच से निकाल कर भी टेस्ट करके बताता हूँ। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल डेयरी जैसा दही है बिल्कुल। ये देखिए घर में जो हम नॉर्मली दही जमाते हैं उसको अगर हम ऐसे निकालें तो वो बस बिखर ही जाता है। ये देखिए ये अलग-अलग ही रहेगा, जितना टुकड़ा हमने एक कड़छी में निकाला है उतना अलग ही रहा है। और अब देखिए ये हमारा कंटेनर, नॉर्मली आपने देखा होगा कि अगर आप डेयरी से दही लेके आएँ तो जितना दही वो निकालता है बाकी का दही फिसल के उसकी जगह नहीं लेता, क्योंकि वो ज़्यादा गाढ़ा होता है। तो हमारा दही भी ऐसा ही जमा है। ये देखिए वो उसने अपनी जो बाकी का दही है वो अपनी जगह पे जमा पड़ा है, वो फिसल के इधर नहीं आया। इसका मतलब हुआ कि हमारा दही बहुत बढ़िया जमा है। तो दोस्तों आप भी अपने घर में ये तरीका इस्तेमाल करिए अगर आपको जल्दी से जल्दी दही जमाना है। नहीं तो नॉर्मली गाढ़ा दही जमाना है तो आप इसको वैसे भी जैसे जमाते हैं बस वो फार्मूला इस्तेमाल कर लीजिए जो हमने शुरू में बताया है। हरी मिर्च और हरा धनिया कम से कम 20 से एक महीने तक बिल्कुल ताज़ा रख सकते हैं इस विधि से। आइए जानते हैं इसके लिए हमें क्या करना है। तो सबसे पहले तो ये रही हमारी हरी मिर्च दोस्तों। तो आपने अक्सर देखा होगा कि हरी मिर्च जहाँ से इसकी डंडी होती है वहीं से ये पहले ख़राब होना शुरू करती है। तो सबसे पहले तो हम अपनी हरी मिर्चों की ये डंडियाँ जो हैं वो उतार देंगे। और ध्यान रखना है कि हमने हरी मिर्च को धोना बिल्कुल नहीं है। जब हम इसे इस्तेमाल करना होगा तब हम इसे धोएंगे। अभी इसको बिल्कुल ड्राई रखना है। और अगर ये कहीं से थोड़ी सी गीली भी है तो इसको किसी कॉटन के कपड़े से या टिश्यू पेपर से बिल्कुल ड्राई कर ले ताकि बिल्कुल मॉइस्चर इसका ना रहे। तो आइए सारी डंडियाँ हमने ये हरी मिर्च की उतार ली हैं। तो अब रहा वो वाला फार्मूला जो मैं शोगी से सीख कर आया था और उस पर थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट मैंने घर पे भी किया। तो दोस्तों सबसे पहले इसके लिए हमने लेना है एक एयर टाइट कोई प्लास्टिक का डिब्बा जिसके अंदर हवा जा ना सके। तो इस तरह का कंटेनर लेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। ये आजकल इजीली मार्केट में मिल जाता है और ज़्यादा महंगा भी नहीं होता। अब ज़्यादातर कंटेनर सब्ज़ी वगैरह रखने के लिए या नमक मिर्च रखने के लिए सारे ऐसे ही एयर टाइट कंटेनर आने शुरू हो गए हैं। तो इसको सबसे पहले इसके नीचे हमने अपनी अखबार बिछा देनी है। ये रही दोस्तों, हमने अखबार बिछा दी है। तो अब बस सिंपल सा काम है, अपनी हरी मिर्चें हमने इस अखबार के ऊपर डाल देनी है, जितनी हमारी हरी मिर्चें हैं। और ये हमने डाल दी और एक दो अखबार ऊपर से भी हमने इसको अच्छी तरह ढक देनी है, क्योंकि इसे हमने फ्रिज में रखना है। तो अगर ठंड के कारण थोड़ा बहुत मॉइस्चर आता भी है तो ये अखबार उस मॉइस्चर को सूख लेगी। मॉइस्चर नहीं आएगा तो ये हरी मिर्च हमारी बिल्कुल ताज़ी रहेगी और गलेगी नहीं। ये हमने अपनी पैक कर ली हरी मिर्चें। तो अब रहा ये हमारा धनिया। तो दोस्तों याद रखें, हरा धनिया हमने अभी नहीं धोना, इसे धोएंगे हम तभी जब इसे इस्तेमाल करेंगे। अगर हम इसे अभी धो लेते हैं तो तब हम इसे ख़राब होने से नहीं बचा पाएंगे। तो हमने इसे अभी धोया नहीं है। बाकी हरा धनिया जो है हम इसको डंडियाँ, इसकी जो जड़ें हैं उसको अलग कर लेते हैं और बाकी का धनिया जो पत्तियाँ पत्तियाँ हैं उसको हम जितना भी बारीक चाहें उतना बारीक हम ये काट लेते हैं। ये हमने अपना हरा धनिया पूरा काट लिया और इसकी डंडियाँ भी हमने अलग रख दी। अब वही प्रोसीजर करना है, वैसे ही एक दूसरे कंटेनर में हमने ये अपनी अखबार बिछानी है और उसके ऊपर ये हमारा हरा धनिया भी हम बिछा देते हैं। और वैसे ही हरी मिर्चों की तरह ऊपर से भी हम अखबार से इस हरे धनिया को हम ढक देते हैं और ये दोनों कंटेनर हमारे तैयार हो गए फ्रिज में रखने के लिए। अच्छा, ये साबित कैसे हुआ कि ये हमारा फार्मूला ठीक है? तो इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, थोड़ा सा धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्च हम नॉर्मली वैसे रखेंगे जैसे हम रखते हैं घर पे, एक साथ ये सारी रखेंगे, तब हमें पता चलेगा कि इसमें और जो हमने अपना नया फार्मूला बनाया है वो सचमुच में कारगर है या नहीं। तो हम इनको इकट्ठा एक ही दिन एक ही समय पर इनको हम फ्रिज में रख देते हैं।
तो दोस्तों आज हो गए हैं तीन दिन, तो आइए अभी तीन दिन बाद हम अभी देखते हैं कि उनमें और जो नॉर्मली रखा था उसमें क्या फ़र्क है। तो ये देखिए दोस्तों, ये तो हैं हमारी हरी मिर्चें जो हमने वैसे एज इट इज़ रखी थी जैसे हम रखते हैं। ये देखिए थोड़ी थोड़ी सी ये ख़राब होनी शुरू हो गई है, थोड़ी सी सूखनी शुरू हो गई हैं। और ये रही हमारी वो हरी मिर्चें जो हमने अपने नए फार्मूले के आधार पर रखी थी। ये देखिए, ये हरी मिर्च बिल्कुल अभी एक भी हरी मिर्च जो है वो ख़राब नहीं हुई और बिल्कुल वैसी की वैसी हैं जैसी हमने रखी थी। ऐसे हम अपना हरा धनिया भी चेक कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा हरा धनिया वो जो हमने नॉर्मली रखा था, और ये रहा हमारा वो वाला हरा धनिया जो हमने नए तरीके से रखा था। देखिए ये बिल्कुल वैसा का वैसा ही है। हाँ, इसमें अगर कोई एक दो पत्ते अगर पीले पड़ जाते हैं तो उनको हम निकाल कर अलग कर देंगे ताकि वो दूसरे पत्तों को पीला ना कर पाए। तो दोस्तों अब हो गए हैं मेरे इसको रखे हुए दस दिन। ये देखो दोस्तों, ये तो मिर्चें बिल्कुल वेस्ट हो गई, अब ये इस्तेमाल करने लायक नहीं रही। जबकि आजकल अक्टूबर का लास्ट चल रहा है, मौसम भी थोड़ा ठीक है, इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है, फिर भी देखो इसका क्या हाल हो गया। और जो हमारी वो वाली मिर्चें थी उसको भी खोल के देखते हैं। तो ये रहा चमत्कार दोस्तों, देखिए ये बिल्कुल वैसी की वैसी हैं, दस दिन बाद भी वैसी फ्रेश है जैसी हमने रखी थी। तो अब देखते हैं अपने हरा धनिया जो हमने रखा था। ये देखिए, ये तो अब डस्टबिन में जाएगा भाई, इसका कोई काम नहीं है, बिल्कुल सूख गया है और ये सब्जी को भी टेस्टलेस बना देगा। और अब चेक करते हैं हमारा वो वाला हरा धनिया जो हमने नए तरीके से रखा था। तो ये देखो दोस्तों, ये हमारा अब भी दस दिन बाद भी आप विश्वास कर पाएंगे कि दस दिन बाद भी ये हरा धनिया वैसा का वैसा ही है। तो दोस्तों इस फार्मूले को आप भी अपनाइए और अगर आपको फ़ायदा हो तो अपने कमेंट्स जारी रखिएगा और मुझे ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।